हेलो एवरीवन, एक बार फिर से आप सभी का welcome है आपके अपने इस चैनल पे। तो फाइनली आप लोगों ने अपना जो रिजल्ट है वो देख लिया होगा कि आपका सिलेक्शन हुआ है या फिर नहीं हुआ है। और अब काफ़ी सारे स्टूडेंट कमेंट कर रहे थे लास्ट वीडियो में भी कि इसका जो कट ऑफ लिस्ट है वो नहीं आया, कि कितने नंबर पे जो है कट ऑफ यहाँ पर गया है, ठीक है। तो खैर देखिए, फ़िलहाल तो जो वेबसाइट है उस पर ऐसा कुछ आया नहीं है और ना ही कुछ अलग यहाँ पर दिया हुआ है, लेकिन इनका जो इन्फॉर्मेशन बुलेटिन है उसमें एक्चुअली सारी चीज़ें पहले क्लियर की हुई है और आपका रिजल्ट वगैरह वैसे ही आया है, तो इनको हम लोग गलती में नहीं रख सकते। तो मैं अभी आपको क्लियर करूँगा कि जो है <coughs> सॉरी, कि अगर आपको अपग्रेड करना है, फ्रीज करना है, किस तरीके से इनका पूरा सिस्टम काम करता है। इन्होंने अपने ऑफिशियल नोटिफिकेशन में ये चीज़ें दे रखी है। तो हम लोग स्टेप बाय स्टेप आपको सारी चीज़ें बताने वाले हैं और सेकंड राउंड का भी जो है कट ऑफ जब आएगा तो उसका भी बताएंगे और कट ऑफ लिस्ट का पूरा पीडीएफ आएगा तो भी मैं आपको बताऊंगा, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। सो आप ऑफिशियल वेबसाइट, पहले मैं आपको ये बता देता हूँ कि रिजल्ट कैसे देखना है। लास्ट वीडियो में कुछ बच्चों को समझ में नहीं आया था कि देखना कैसे। ऑफिशियल वेबसाइट पे आ गए, यहाँ पे एक लिंक जो है वो आपको दिख रहा होगा, देखिए ये रहा, ये पीजी के लिए सबसे फर्स्ट वाला ही था एक्चुअली, अभी फिर से आ जाएगा, नहीं तो आप देखिए यहाँ पे देखिए, इधर आप लोग यहाँ पर देखिएगा, ये लिंक आपको मिल रहा है, ये यहाँ से देखिए, ठीक है, ये नीचे पीडीएफ है, ऊपर लिंक दिया हुआ है, इस पर क्लिक करके जो है आप यहाँ से सीधा जो है वो क्या कर लेंगे, ओपन यहाँ पर कर लेंगे। ओके, यहाँ पे जो है आपको लॉगिन करना है, ठीक है, लॉगिन का ऑप्शन आएगा, मैंने ऑलरेडी लॉगिन कर रखा है इसलिए ऐसा शो कर रहा है, तो आप लॉगिन कर लेना। लॉगिन करने के बाद आपको दिख जाएगा, कोर्स अलोकेशन में आपको शो करेगा, अगर होगा तो आपको शो करेगा और नहीं होगा तो आपको नहीं शो करेगा, ठीक है। तो यहाँ पे जो है हम लोग आ, आपको इस पीडीएफ से समझाते हैं सारा कुछ, जो मेन मेन चीज़ें हैं वही में हम लोग यहाँ पे डिस्कस करेंगे, जनरल इन्फॉर्मेशन है। तो हम लोग चलते हैं यहाँ पे कोर्स अलोकेशन वाले ऑप्शन पे, ठीक है। कोर्स अलोकेशन जो यहाँ पर दिया गया है उसकी तरफ हम लोग बढ़ते हैं। तो चैप्टर नंबर फाइव होगा I think, ये रहा, ठीक है। अलोकेशन जो रूल्स है उसके बारे में यहाँ पर जो है आपको सारा कुछ जो है वो समझाया हुआ है। यहाँ पे देखिए ये रहा आपका seat allocation and admission process. Okay, तो कंप्लीट एडमिशन प्रोसेस यहाँ पर दिया हुआ है। सबसे पहले ये कहना चाहते हैं कि आपको मस्ट एक्सेप्ट, यानी कि आपको अभी जो कोर्स अलॉट हुआ है वो सबसे पहले आपको उसको एक्सेप्ट करना है। अगर आप उसको एक्सेप्ट नहीं करते हैं, इन केस अगर आप उसको एक्सेप्ट नहीं करते हैं तो आगे आपको कंसीडर नहीं किया जाएगा। सो सबसे पहला आपका काम क्या है, उसको एक्सेप्ट कर लीजिए जो आपको यहाँ पर कोर्स मिला है। अब ऐसे कैंडिडेट जिनको एक से ज़्यादा यहाँ पर मतलब कोर्स में एडमिशन मिल रहा है, ठीक है, ऐसे स्टूडेंट जिनको मल्टीपल कोर्सेस में मिल रहा है, मतलब उन्होंने एक से ज़्यादा का एग्ज़ाम दिया था और उनमें उनका सिलेक्शन हो रहा है, तो उस केस में उनको एडमिशन तो एक में मिलेगा, तो उनको एक अपनी इच्छा अनुसार जिसमें उनको करना है अपना ये पीजी, तो वो एक्सेप्ट करेंगे, ठीक है, एक आप एक्सेप्ट उसमें कर लीजिएगा। जैसे किसी ने बीएड का भी दिया और किसी ने पॉलिटिकल साइंस का भी दिया था, तो अगर आपको बीएड का करना है तो बीएड को एक्सेप्ट कीजिए, और अगर आपको पॉलिटिकल साइंस का करना है तो आप पॉलिटिकल साइंस का एक्सेप्ट कीजिए। क्लियर हुआ आपको ये? तो पहला मैंने आपको बताया आपको एक्सेप्ट करना है, दूसरा अगर आपके दो तीन कोर्स थे तो उसमें से एक आपको जिसमें आपको करना है ग्रेजुएशन वो आपको एक्सेप्ट यहाँ पर करना है। ओके, तो ये जो आपकी ये लिस्ट है वो आपकी डैशबोर्ड में ही शो करेंगी। यहाँ पे फ़िलहाल कोई कट ऑफ का अलग से लिखा हुआ नहीं है, तो आप डैशबोर्ड को चेक कीजिएगा, वहीं पे आपको सारा कुछ जो है वो शो करने वाला है। क्लियर? अब देखिए ये आपको यहाँ तक क्लियर हुआ। अब देखिए जैसे ही आप उसको एक्सेप्ट करेंगे तो अब कुछ स्टूडेंट कह रहे हैं कि पेमेंट का ऑप्शन नहीं आ रहा है सर वहाँ पे, तो भाई आपने उसको एक्सेप्ट किया, ठीक है, एक्सेप्ट हो गया, तो अब वहाँ पे लिखा हुआ है डिपार्टमेंट सेंटर ऐसे कुछ लिखा रहेगा। देखिए यहाँ लिखा हुआ है once the candidate accept the provisionally allocate seat, यानी कि अगर आपने उसको एक्सेप्ट कर लिया then consider करेगा डिपार्टमेंट सेंटर कॉलेज जो आपको मिला है वो will be check eligibility and documents uploaded by candidate, यानी कि जो आपने डॉक्यूमेंट अपलोड किए हैं वो उनको चेक करेंगे, ठीक है, कि वो सारे डॉक्यूमेंट आपके सही है, जो भी आपने दिया है वो सब कुछ सही है या फिर नहीं है, वो चीज़ें एक्चुअली चेक की जाएगी। तो अभी आपको जैसे आप एक्सेप्ट उस चीज़ को करेंगे तो उसके बाद जो है ये सारा कुछ आपको जो है वो देखने को मिलेगा। तो डॉक्यूमेंट को वेरिफिकेशन जो आपका होगा, एक टाइमलाइन जो है वो दी हुई है आपको, आपके डैशबोर्ड में शो कर रही होगी कि दो तीन दिन में या लाइक एक डेट मेंशन होगी, तो उसी बीच में वो लोग क्या करेंगे, आपके डॉक्यूमेंट चेक करेंगे। मिनिमम जो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है वो आपके प्रोस्पेक्टस में जो बुलेटिन है, इंफॉर्मेशन बुलेटिन, उसमें दिया हुआ है, उसी चीज़ को फॉलो करते हुए आपका यहाँ पर वो चेक करेंगे, ठीक है। मिनिमम प्रोग्राम कितने, वो सारी चीज़ें हैं और सी यू ई टी का पूरा डिटेल वगैरह उसमें है। देखिए यहाँ पे ये लोग जब आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन हो जाएगा, मतलब चेक कर लेंगे, तो यहाँ पे है कि अगर ये अप्रूव कर लेते हैं ना उस चीज़ को, ठीक है, तो उसका भी एक प्रोसेस यहाँ पर दिया हुआ है, हालांकि कैसे क्या होगा वो यहाँ पर दिया हुआ है। देखिए यहाँ लिखा हुआ है आफ्टर वेरिफिकेशन, यानी कि द डिपार्टमेंट सेंटर कॉलेज जिसमें भी हुआ है, जैसे अगर आपका हिंदू में हुआ है तो हिंदू कॉलेज के I mean जो डिपार्टमेंट मिला, मिला है उसके थ्रू आपको यहाँ पे डॉक्यूमेंट चेक किए जाएंगे, तो अप्रूव होगा या रिजेक्ट होगा वो चीज़ आपको आपके डैशबोर्ड में शो कर जाएगी, ठीक है। इन केस आपका अप्रूव हो गया, अप्रूव होना ही चाहिए, मैं तो होप करता हूँ सभी स्टूडेंट का एडमिशन हो जिसका यहाँ पर अभी जो है यहाँ पे सीट अलॉट हुआ है। तो जैसे ही आपका अप्रूव होगा तो यहाँ पे देखिए लिखा हुआ है कि जो है, अब चारों तरफ से कॉल आ रहे हैं, तो यहाँ पे आपको जो है अप्रूव जैसे ही हो जाएगा तो यहाँ लिखा हुआ है will have to pay admission, pay the admission fee, वहाँ पे आपको एडमिशन फ़ीस पे करने का ऑप्शन आ जाएगा। पहले आपके डॉक्यूमेंट चेक होंगे ना, उसके बाद आपको वहाँ पर जो है फ़ीस पे करने का ऑप्शन आ जाएगा।
इन केस रिजेक्ट होता है तो फिर आपको जो है यहाँ पे डिपार्टमेंट से एक बार कांटेक्ट कर लेना है, वो आपको मेल वगैरह कर देंगे और किस कारण से आपका जो है वो रिजेक्ट हो सकता है वो कारण यहाँ पर जो है वो लिखे हुए हैं। तो आपका अगर रिजेक्ट होता है तो आप चेक करते रहना, इनके द्वारा मेल वगैरह कुछ आपको किया जा सकता है, ठीक है, मेल वगैरह किया जा सकता है, तो उसी के थ्रू जो है फिर आपको इनसे आ, मतलब कांटेक्ट करना पड़ेगा, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे यही है, आप डिपार्टमेंट से एक बार मतलब कांटेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद ये एडमिशन का प्रोसेस है कि प्रोविजनली सीट अलॉट हो गया, आपको फ़ीस यहाँ पर पे करना है, ओके। तो ये जब आप कंप्लीट फ़ीस हो जाता है तो एक बार चेक ज़रूर कर लेना कि वहाँ पे फ़ीस डन हो गया या नहीं हुआ है। देखिए यहाँ पे और एडवाइस आपको दी गई है कि लास्ट डेट का वेट मत करना भाई, कुछ लोग लास्ट डेट का वेट करते हैं तो फालतू में वेट मत करना, आप सीट एक्सेप्ट करिए और जैसे डॉक्यूमेंट चेक होते हैं पेमेंट का ऑप्शन आ जाएगा। हो सकता है अलग अलग डिपार्टमेंट अपने अपने हिसाब से चेक करे, तो कोई ये मत बोलना कि सर उसका हो गया और मेरा नहीं हुआ, तो भाई आपके डॉक्यूमेंट चेक होने में थोड़ा टाइम लग सकता है और जैसे ही चेक होंगे तो आपको यहाँ पर फीस का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। क्लियर। अब यहाँ पे जो सेकंड राउंड में जो चीज़ें चलती है, जो अपग्रेड जिसको हम बोलते हैं या फ्रीज करना जिसको बोलते हैं, तो उसका भी यहाँ पर सिस्टम दिया हुआ है, तो आपको ऑप्शन यहाँ पर मिलेगा। आप जो है अपग्रेड कर सकते हैं। अपग्रेड अगर आपको हाई प्रेफरेंस चाहिए तो आप अपग्रेड कर सकते हैं, और अगर आप संतुष्ट है तो आप उसको फ्रीज भी यहाँ पर कर पाएंगे। तो यहाँ पे अपग्रेड और फ्रीज का टोटल जो है यहाँ पे समझाया गया है कि कैसे कैसे ये काम करने वाला है, ठीक है। तो ये आपको जो है यहाँ पर सारे स्टूडेंट के लिए एक्चुअली ओपन होता है ये, लेकिन कौन स्टूडेंट इसको अप्लाई कर सकता है, सारे स्टूडेंट के लिए ओपन है, इसका मतलब ऐसा नहीं है कि मिलेगा ही, किस किस को मिलेगा वो आप लोग यहाँ पर देखिएगा, ठीक है। तो जितने भी स्टूडेंट है वो यहाँ पे अपग्रेड वाले को जो है वो सिलेक्ट कर सकते हैं। अगर आपने अपग्रेड को सिलेक्ट किया, ठीक है, आपने किया तो फिर जो हायर जो प्रेफरेंस है, मीन्स कि जैसे आपने नंबर फर्स्ट पे जो है, एक सेकेंड, आपने नंबर फर्स्ट पे जो है वो हिंदू को दिया, ठीक है, आपने हिंदू कॉलेज फर्स्ट पे यहाँ पर दिया था और आपको तीन नंबर पे मिला है हंसराज जो कॉलेज है वो मिला है। तो आपको अगर हिंदू चाहिए, आप अपग्रेड पे डालना चाहते हो तो आप अपग्रेड वाले ऑप्शन को सिलेक्ट कर सकते हैं। और आप संतुष्ट है कि नहीं यार मुझे हंसराज मिला है, बहुत अच्छा कॉलेज है, मुझे इसी में एडमिशन लेना है, तो आप अपग्रेड नहीं करेंगे। क्लियर। तो ये एक्चुअली यहाँ पे अपग्रेड का सिस्टम आपका चलता है। बाकी डिटेल के लिए आप इसको और रीड कर सकते हैं, मैं आपको शॉर्ट में बता रहा हूँ क्योंकि वीडियो ज़्यादा लंबा बन जाएगा। यहाँ पे आपको एडवाइस भी जो है वो दी गई है कि जो है आपको मल्टीपल कोर्सेज अगर मिल रहे हैं तो वो तो खैर मैंने आपको बताया कि आपको एक में ही यहाँ पे करना है, ठीक है।
अब देखिए ये आपका अपग्रेड का आ गया कि अगर आपको मतलब ऊपर वाले कॉलेज के लिए डालना है तो आप कर सकते हैं, और अगर आप संतुष्ट हो तो आप मतलब फ्रीज कर सकते हैं। यहाँ पे देखिए आप नहीं करेंगे तो वो फ्रीज हो जाएगा, वही आपको मिल जाएगा, ठीक है। तो ये भी सबको ऑफर किया जाएगा। अगर आप फ्रीज कर रहे हो, फर्स्ट राउंड में ही कर रहे हो, तो आपको फिर आगे जो है वो कंसीडर नहीं किया जाएगा, आपका एडमिशन प्रोसेस वहीं कंप्लीट हो जाएगा। जैसे किसी स्टूडेंट को हिंदू कॉलेज जो है वो मिल गया, ठीक है, तो उसने वहाँ पे आगे अपग्रेड के लिए कुछ डाला नहीं तो उसको हिंदू ही मिल गया, उसका एडमिशन का प्रोसेस कंप्लीट हो गया, डॉक्यूमेंट चेक होके उसका फीस वगैरह यहाँ पर पे करने का ऑप्शन आ जाएगा, ठीक है। यहाँ पे देखिए लिखा हुआ है, आपको एडवाइस भी दी जा रही है कि अगर आप, मैं भी यही एडवाइस दूंगा आपको कि अगर आप संतुष्ट है अपनी कॉलेज को लेके तो जो है आप यहाँ पर कर सकते हैं, फ्रीज कर सकते हैं, मतलब आप अपग्रेड करने की आपको ज़रूरत नहीं है, लेकिन आप चाहते हो करना है तो वो आप पे डिपेंड करता है। ओके, एक ऑप्शन यहाँ पर था वो जो मैं मिस कर रहा हूँ वो मैं आपको यहाँ पर बता देता हूँ कि जैसे कि यहाँ पे इन्होंने क्लियरली जो है वो यहाँ पर मेंशन किया है, जस्ट वेट, ये देखिए ये वाली लाइन को आप लोग पढ़ सकते हैं। The upgrade option will be not, will not available to the candidate who has allot his her first preference in the particular programs. यानी कि अगर आपको फर्स्ट जो प्रेफरेंस था वो मिल गया, आपने 25 जो है वो प्रेफरेंस डाली थी, ठीक है, 25 आपने डाली थी, उसमें से आपको फर्स्ट वाला ही मिल गया। आपने डिपार्टमेंट डाला था, डिपार्टमेंट मिल गया। आपने पॉलिट ये आ, जो है नॉर्थ कैंपस डाला था, साउथ कैंपस डाला था, हिंदू डाला था, हंसराज डाला था, कौन सा कॉलेज आपने डाला था, जो भी डाला था, अगर आपको फर्स्ट में मिल गया है तो आई थिंक आपको जो है फिर मौका नहीं मिलेगा। क्यों? क्योंकि ये जो अपग्रेड वाला होता है ये हायर प्रेफरेंस के लिए होता है, मतलब ऊपर वाली कॉलेज मिले, लेकिन आपको तो टॉप का कॉलेज मिल गया है जो आपकी पसंद का कॉलेज था, तो फिर आपको अपग्रेड वाला ऑप्शन कैसे शो करेगा? तो ऐसे घबराना मत कि सर हमें शो नहीं कर रहा है, तो आपको आपका कॉलेज मिल गया मनपसंद का, तो कैसे शो करेगा, ठीक है। तो आई होप कि अभी आपको क्लियर हो गया होगा, आपको पेशेंस रखना है, धीरे धीरे सारा प्रोसेस कंप्लीट होगा। आप एक्सेप्ट कीजिए अपने कोर्स को, उसके बाद डॉक्यूमेंट आपके चेक होंगे, डिपार्टमेंट डॉक्यूमेंट चेक करेगा, उसके बाद आपको फ़ीस का ऑप्शन आ जाएगा, फ़ीस पे कर देना। और अगर आप अपग्रेड के लिए भी डालेंगे तो भी आपको फ़ीस यहाँ पर पे करना है, ठीक है। विड्रॉल के लिए यहाँ पे पूरा दिया हुआ है, एडमिशन बाद में कैंसिल करवाना है तो, लेकिन ड्यू में तो कौन ही कैंसिल करवाएगा, ये मिड एंट्री के लिए। खैर इसके बारे में मैं और कभी डिस्कस करूँगा। तो फिलहाल इस वीडियो में हम लोग इतना ही बात करेंगे। होपफुली आप सबके डाउट क्लियर हो गए होंगे इस वीडियो में। तो वीडियो देखने के लिए आप सभी का थैंक यू सो मच, और चैनल पे बने रहिए, सब्सक्राइब करके रखिए, आगे अपडेट आपको मिलती रहेगी।